हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी के सभी हेल्दी एंड सेफ है और अपनी तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे हैं। बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने हमारे साथ अपना अपना SCORECARD शेयर करा है। काफ़ी सारे ऐसे लोग भी हैं जो अभी डाउनलोड नहीं कर पा रहे और जैसे जैसे वो डाउनलोड कर रहे हैं हमारे तक अपने अपने SCORECARDS पहुंचा रहे हैं। मैं आपके साथ सबसे पहले वो SCORECARD शेयर करना चाहता हूँ जो as of now highest marks वाला है। आप इसे अच्छे से समझे, उसके बाद कुछ SCORECARDS मैं आपको और भी दिखाऊंगा जिससे आपको कुछ बहुत बढ़िया चीज़ सीखने को मिलेगी। आप इसे मोटिवेशन के तौर पे, नॉलेज के तौर पे लेना कि प्री के बाद भी रेस पूरे तरीके ऑन है। सबसे पहले आप ये वाला SCORECARD देखो। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में जो marks है 43.5 है, जनरल अवेयरनेस में marks है 21.5, क्वांट्स में marks है 50 ऑन 50 एंड इंग्लिश में marks है 47.5 ऑफ 50। जो रॉ स्कोर बना है वो बना है 162.5, लेकिन जो नॉर्मलाइज स्कोर आपका बना है वो बना है 207.8, यानी सीधा 45 प्लस marks का इंक्रीमेंट आपको यहाँ देखने को मिला है। अब इससे आपको एक चीज़ सीखने को मिलती है कि सिर्फ रॉ स्कोर के बेसिस पे अगर आप बैठ के जज कर रहे थे कि मेरा स्कोर जो है 160 के अराउंड आ रहा है, फिर बाद में आपने देखा होगा कट ऑफ तो 147 चली गई है, तो मैं किसी भी सेंस में रेस में नहीं हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। normalisation का बहुत असर पड़ा है इस बार। हर बार की तरह आपको बहुत marks देखने को मिले हैं, बहुत सारा इंक्रीमेंट, 40-40 नंबर लोगों के बढ़े हैं, 40 प्लस marks बहुत सारे लोगों के बढ़े हैं। पिछली बार भी जो हाईएस्ट गए थे पिछले साल 223 marks थे, एज ऑफ now जो हाईएस्ट हमें मिल पाए हैं वो है 207.8, सीधा 45 प्लस marks का आपको यहाँ इंक्रीमेंट देखने को मिला है। अगर मैं अगले SCORECARD की आपसे बात करता हूँ, सेम यहाँ भी चलेगा। जो रॉ स्कोर है वो 176 है एंड जो नॉर्मलाइज स्कोर है वो है one two zero one point five six. यहाँ पर भी आपको अराउंड 25 marks का इंक्रीमेंट देखने को मिलता है। एक और SCORECARD की अगर मैं आपसे बात करता हूँ, सीधा 155 marks से 200 प्लस marks हो गए हैं, 45 प्लस marks का इंक्रीमेंट आपको यहाँ भी देखने को मिला है। एंड इसी तरीके अगर मैं आपसे SCORECARD की बात करता हूँ, 143.5 से सीधा 180 से भी ऊपर स्कोर पहुंच गया है। अब आपको एक पॉइंट यहाँ पे समझना होगा और इसे सिंसियरली लेना होगा। normalisation एक ऐसी चीज़ है जो आपके कंट्रोल में नहीं है, आपको नहीं पता आपकी शिफ्ट जो आएगी वो कैसी आएगी, क्या वो मुश्किल आएगी, क्या वो आसान आएगी, क्या आपके marks बढ़ेंगे, क्या आपके marks घटेंगे। जो एक चीज़ आपके कंट्रोल में है वो आपकी तैयारी है। इस पॉइंट पे बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो सारा दिन इंटरनेट पे बैठ के, यूट्यूब पे बैठ के यही देखेंगे कौन सी शिफ्ट के कितने बढ़े, अरे यार मेरी शिफ्ट के तो 10 ही बढ़े बस, मेरे marks 10 बढ़े, मेरे दोस्त के तो 25 marks बढ़ गए हैं, 40 marks बढ़ गए हैं। इन सब बातों में अपना समय बिल्कुल भी ख़राब मत करो, अपनी तैयारी बिल्कुल मत छोड़ो। आपके कितने भी marks ऊपर हैं कट ऑफ से, आप सिलेक्शन के रेस में हो, इस पॉइंट को समझो। आप कट ऑफ से ऊपर हो, that is आपके पास मौका है बचे हुए 500 marks में कमाल करके दिखाने का भी। सिर्फ 200 marks का पेपर हो, इस पॉइंट को आपको समझना होगा।
This is not the end, this is just the beginning. अभी सिर्फ पहला लेवल आपका हुआ है, दो बचे हुए हैं। 500 marks पूरे तरीके खुले हुए हैं आपके लिए और बाकी सभी के लिए। स्टूडेंट लाइफ में अपना एक ही टारगेट रखना और सिर्फ एक ही टारगेट रखना कि अपनी तैयारी करते रहो, जो एग्जाम आए दे दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन अपनी तैयारी बिल्कुल भी मत रोको। अगर मान लो ये 143 marks जिसके भी रॉ स्कोर था, अगर ये अपनी तैयारी छोड़ देते तो क्या कभी इन्हें उस पॉइंट पे समझ आता कि यार मेरा स्कोर तो 180 प्लस जा चुका है, मेरा स्कोर तो इतना अच्छा है, मुझे पहले से तैयारी करनी चाहिए थी। तैयारी आप बिल्कुल भी मत छोड़ो, आपके कंट्रोल में कुछ चीज़ें हैं जो आपके कंट्रोल में बिल्कुल भी नहीं है। ये एनालिसिस, normalisation एंड में कहीं नहीं लेके जाएगा आपको। आप इसके बारे में कितना भी पढ़ लो, कितने भी इसके फॉर्मूला देख लो, कितने भी इसके एनालिसिस देख लो, इस पॉइंट पे कोई सेंस नहीं बनता अपना समय बहुत ज़्यादा ख़राब करने का। एक बात हमेशा याद रखना, सिलेक्शन ज्ञान और सिर्फ ज्ञान के बेसिस पे होगा। आपने कितना सीखा है, आपने कितनी प्रैक्टिस करी है, उसके बेसिस पे ही आपका सिलेक्शन होगा। ये आपके कंट्रोल में फैक्टर नहीं है। तो पूरा फोकस अपना 101% फोकस अपना तैयारी में लगा दो और सिंसियरली अपने नोट्स बनाओ। सिलेक्शन अगर हुआ है बहुत बढ़िया बात है, रेस में अगर किसी वजह से नहीं भी हुआ है तो भी जो एक निगेटिविटी है उसे पॉजिटिविटी में कन्वर्ट करके अपनी तैयारी पे पूरा फोकस करो। तो भटको मत कहीं पर भी, कुछ यहाँ से कुछ वहाँ से, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। सिस्टमेटिक तौर पे अपनी तैयारी करो। जो भी फाइनेंशियली स्टेबल है, आप UNACADEMY PLUS पे अपने सारे सब्जेक्ट्स की पूरी तैयारी कर सकते हैं। 6 जुलाई से आपके 6 नए बैचेस स्टार्ट हुए हैं। सारे बैचेस आपको अच्छे से स्टडी करने, अच्छे से लगाने हैं। स्पेसिफिकली ये जो अल्टीमेट बैच है ये आपके मेंस और प्री दोनों एस्पिरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये 6 तारीख से स्टार्ट हुआ है, जिसमें अमन सर की क्लास 6 तारीख से स्टार्ट हुई है। अभी कुछ भी मिस नहीं हुआ है। मैं ये चीज़ क्लियर करना चाहूँगा, बहुत बच्चे पूछते हैं क्या सर क्लासेस मिस हो गई हैं, क्या हम वो क्लास नहीं देख पाएंगे। कुछ एक सेकंड भी आपका मिस नहीं हुआ है। सारी क्लासेस रिकॉर्डेड होती है UNACADEMY PLUS पे। बेस्ट पार्ट है, आप आराम से सारी क्लासेस जितनी बार चाहो उतनी बार देख सकते हो। 6 तारीख से अमन सर की एंड 13 तारीख से अभिनय सर की क्लासेस स्टार्ट हैं और इस अकेले बैच के लिए आपको कुछ भी अलग से पे नहीं करना है। जितने भी बाकी बैचेस हैं, जितने भी बाकी सभी एजुकेटर्स हैं, चाहे उसमें हमारे सारे कोर्सेज हो गए, पूरा वाईफाई स्टडी हो गया, सारे एजुकेटर्स के सारे courses, 25 plus batches, 100 plus educators, all batches, all tiers, चाहे प्री की तैयारी कर रहे हो, मेंस की, डिस्क्रिप्टिव की, कोई से भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सब कुछ एक सिंगल प्लान में इंक्लूडेड है। सारे के सारे एजुकेटर्स आप देख पाएंगे, 100 प्लस एजुकेटर्स हैं। इन सबके साथ साथ और भी जितने एजुकेटर्स SSC कैटेगरी में हैं सब के सब इंक्लूडेड हैं। आप सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, मॉक टेस्ट, लाइव क्विजेस, सब चीज़ें आपकी इसके अंदर इंक्लूडेड है। सारे के सारे एग्जाम्स इंक्लूडेड है, चाहे आप सीजीएल की तैयारी करें, CPO, CHSL, all exams included. बस एक चीज़ का ध्यान रखना, डिस्काउंट अगर आपको मैक्सिमम लेना है तो आपको PMYT डिस्काउंट कोड के साथ क्रेडिट्स ज़रूर लगाने हैं। मैं आपको बता देता हूँ, क्रेडिट्स आप जैसे ही लगाएंगे अपने डिस्काउंट कोड बिना स्पेस के PMYT लगाएंगे, आपको जो 2 साल का प्लान है 5832 और जो 1 साल का प्लान है 4860 का पड़ जाएगा। सजेशन 2 साल वाले का ही रहेगा बिकॉज एक ही हज़ार रुपये का डिफरेंस है।
आपके पास प्लान होता है तो काम आ ही जाता है। एंड में आपको कुछ रिवाइज करना है, कुछ पीडीएफ्स देखनी है तो आपको एंड में काम आ ही जाएगा, पड़ा रहेगा तो। और बाकी कोई सा भी प्लान आप चूज़ कर सकते हो जो आपका मन करे। डिस्काउंट कोड PMYT बिना स्पेस के लगाना है एंड पूरे तरीके फोकस अपनी तैयारी के ऊपर आपको करना है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, कुछ मोटिवेशन मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक आप कर सकते हो। टेलीग्राम पे अनअकैडमी SSC एग्जाम्स को फॉलो कर लेना, जितनी भी पीडीएफ्स और नोटिफिकेशंस होती है उनके लिए। All the very best, thank you so much.